हम गौरव के साथ मर्कपुर में समय विता रहे थे और गौरव फिर से कपड़े बेचने निकला था तो फिर देरे किस बात के चले वो पूरा दिन गाव में कपड़े पेचने के बाद भी गौरव कुछ एक रुपए थीस पैसा ही कमा पया और जाने के लिए कम से कम चार रुपए चाहिए थे पूरा हार कर गौरव लोटके चाचा के गर वापस आया आकर पैर मूँ दोकर चाची से पानी मांगकर उसे पीते हुए आराम से फर्ष पर बेटा था अब तोड़ा थंड़क में सुसो रहा था तभी उसने देखा कि जिस कमरे में वो दो सद्धमे आदमे सोय हुए थे उस कमरे के कोने में दो तीन दोतिया एक के उपर एक रखी हुए थे जिसके बीच में उसे उसका कोय हुँ नीला बटवा दिखा तभी उसको पता चल गया कि ज़रूर ये दोनाने ही मेरा पेटी वो अभी भी है क्या इसे देखने के लिए जाकर उसको कूल कर देखा उसमें ग्यारा रुपे रखे हुए थे लगता है इन्होंने उनके पैसे भी इसी में रखे हैं ये लोग जब नीन से उटेंगे तब इन से बात करके मेरा सारा पैसा ले लूँगा वो दोनों मेरा पैसा लेकर भागने की स्थिती में भी नहीं है ये सोचकर उसे वहाँ ही रखकर गवरों फिर से बाहर की कमरे में आकर बैट गया अंदेरा हो चुका तब रात के कुछ साड़े साथ बज रहे थे चाचा जी केच से लटकर गर आये तोड़ी देर बाद जब वो दोती पदलने आये तो उसी देर में से दोती उटाई अब गवरों को आश्चेर हुआ तब उसको याद है अगर तुम्हें पैसा चाहिए तो कोई घलत खामिक करना पड़ेगा तबी चाची ने काने के लिए भुलाया गवरों काने के बाद चाचा से सही से बाद चीत करके मेरे पैसा वापस ले लूँगा सोचकर काने के लिए रसोय में सब के साथ जाकर बैठ गया जब वो काना कहीं रहते तब उन जक्तमी लोगों में से एक ने गवरों से पूचा हम लोग कल सुब 9 बजे भेल गाड़ी से पास के रेल्व स्टेशन जा रहे हैं तुम चाहो तो हमारे साथ चल सिखत हो तब गवरों ने एक मिनिट सोचा फिर बोला ज़रूर मेरे पैसा का इंतजाम हो गया है तुम्हारे साथ मैं भी चलूँगा गवरों काने के बाद जाकर आंगन के पास बैटके चाचा से बात कैसे शुरू करू उनसे बात करू क्या यही सोच रहा था फिर 20 मिनिट सोचने के बाद उसने ये फैसला किया कि चाचा चाची उतने भी बुरे नहीं है उनके भी मजबूरी है अब उनके साथ जाकर जगडने से अच्चा मेरे पैसे को मैं ही ले लेता हूँ और बारा रुपे में से उनके लिए छे रुपे रख दूँगा और वैसे भी छे रुपे मेरे जाने के लिए जरूरत से ज़ादा है और वहाँ जाकर मामा से तोड़ा पैसे ले लूँगा और उसे ज़ादा इन लोगों ने मुझे दो दिन तक काना दिया रहने के लिए जगा दिया मेरे मोच पर दभाई लगई जब मेरे पास कुछ भी नहीं था तो ऐसा करना ही सही होगा सोचकर गवरव अंदर गया कुछी दिर में दस बच गये और सारी दिया बुजा कर सब लोग सो गये गवरव ऐसे ही सोने का नाटक कर रहा था कुछ एक गंटा ऐसे ही लेटा रहा अब हर तरफ बिलकुली सननाटा था फिर सब लोग सो गये ये पक्का करके गवरव दीरे से चदर नीचे करके वहां से उटा उस संदेरी में चांद की वज़े से तोड़ा सदिकर रहा था गवरव दीरे दीरे चलते हुए उन दोतिय के पास गया और दीरे से उस बटवे को कूल कर उसमें से चेह रुपे ले ली और जब वो पलटी रहा था तबी एक चिपकली उसके उपर गिर गई और वो जोर से चिला दिया और पासी के बृतन भी गिर गए तबी उसी कमरी में सोय हुए वो दो जख्मी लोग उट गए चाचा चाची भी दोड़ते हुए दिया लेकर आए और सब लोग चिंते तोकर पूचने लगे क्या हुआ भीटा तुम टीक तो हो ना तबी चाचा जी ने गवरों के हाथ में वो पैसे देखे और गवरों को शक्की नजर से देखते हुए चाचा जी ने पूचा ये क्या है तुमरे हाथ में और आकर बटवे को कोल के देखा फिर पलटकर गवरों की तरफ देखते हुए पूचा कि तुम यहां चोरी कर रहे थे गोरों की मुझसे बात ही नहीं निकल रहा था तब उसने वो वो मेरा ही बटवा है न इसलिए इसे वापस लेने आये था तब ही चाचा जी तुम्हरा बटवा तुमने यह कैसे मान लिया कि यह तुम्हरा बटवा है यह मेरा है पता नहीं कितन सालों से मेरे पास ही है और अगर ये असल में तुम्हारा बटवा ही होता तो तुम मुझसे पूच्छने के अलावा ये चोरी की तरह क्यों ले रहे हो और इसमें से सिर्फ आदे पैसे ही क्यों लिए पूरे बटवे को ले ले लेते गूरों की मुझसे शब्दी नहीं निकला वो पूरी तरह से गबरा गया तब ही उसको याद आया उसके बटवे को माने नीचे से एक लाल धागे से सिला था गूरों चाचा के हाथ से बटवे लिया और पलट के देखा पर वहां तो कोई भी सिला हुआ निशान नहीं था तबी चाचा ने यह क्या नाटक है तुम अभी भी मुझे चोर जताने पर तुले हो तुम कुद को क्या समझते हो तबी चाची ने उनको टोका और बोली रहने दीजी यह खल सुबा गर के लिए निकल जाएगा और आपके पैसे कहीं गई तह नहीं ना चोड़ ये फिर और जाकर सोजाईए चाचा ने कहा अरे ऐसे कैसे चोड़ जो अगर ये फिर से कुछ चोरी कर लिया तो चाचा गोरों की तरफ पलट कर बोले तुम घर से अभी ही निकल जाओ गोरों नीचे जुकाई हो अपने सर को उटा के उनके मुझ देखा तब चाचा चलो निकलो यहां स अब यही इस रात में कहा जाएगा कल सुबा तक रहने दीजिए फिर वही चला जाएगा तब चाचा ने अगर ऐसा है तो बोलकर गोरों की हाथ पकड़ कर उसको रसोई के कमरे का अंदर लेकर गए और बोले मैं इसका दर्वाजा कल ही को लूँगा बोलकर दर्वाजा बं कर दिया और कैसे कैसे चोरों को जगा दे दी कहते हुए सोने के लिए चले गया सारी दियों को फिर से बुझा दिया अब तोड़ी धिर में फिर से सन्नाटा और अंदेर अचा गया रसोई की तंडी फर्षफर गोरों बैटकर रोने लगा और ऐसे ही रोते रोते सो गया फिर अगली सुबह होते ही चाचा ने धर्वाजा कुला बाहर बैल गाड़ी तयार दी गोरों किसी से आख नहीं मिला पा रहा था अपनी पेटी लेकर बैल गाड़ी में जाकर बैट गया गोरों के पास अब ना पैसा था ना पहने के लिए सही कपडे क्यूकि सारे सही कपडे तो कहली बेच दिये थे अब बैल गड़ी चल पड़ी रेल्वे स्टेशन की ओर